बिहार के ग्रामीण इलाकों में हो रही जमीन सर्वे लोगों के लिए परेशानियों का सबब बन गया है। राज्य के लगभग पौने तीन करोड़ परिवारों में जमीन के कागजातों को लेकर कई तरह की उलझनें हैं। सर्वे में सरकारी तैयारियों की कमी और अफसरशाही के कारण लोगों की मुश्किलें बढ़ गई है। वहीं इस पूरे मामले पर मुख्यमंत्री nitishkuma ने भी अपनी कोई प्रतिक्रिया अब तक नहीं दी है। इसमें से ज़्यादातर परिवारों के पास थोड़ी बहुत ज़मीन है। ऐसे में मुख्यमंत्री ने हाल ही में ज़मीन सर्वे शुरू कर दिया, मगर अब लग रहा है कि इसकी तैयारियां पूरी नहीं थी। सर्वे के लिए ज़रूरी कर्मचारी और संसाधन नहीं है। लोग ज़मीन के पुराने कागजात ढूंढने में लगे हैं। ये सब कैथी लिपि में होने की वजह से लोगों को समझने में मुश्किलें आ रही है। ज़मीन सर्वे के लिए कई लोग तो सरकारी दफ्तरों में चक्कर काट काट कर थक गए हैं, तो वहीं रिश्वतखोरी के मामले भी सामने आ रहे हैं। भूमि सर्वेक्षण कर्मचारियों की कमी और कैथी लिपि को समझने वाले लोगों की गैर मौजूदगी ने मुश्किलें बढ़ा दी है। पुराने दस्तावेज किसी को समझ में आ ही नहीं रहे। क्यों याद आ रहा है Aandhra प्रदेश और Telangana जैसे हालात? तो बता दें आपको कि ज़मीन सर्वे पर विपक्षी नेताओं ने Nitish सरकार को घेरना शुरू कर दिया है। बीजेपी कोटे से भूमि राजस्व मंत्री dilipjaiswal ने पहले तो सरकारी यंगरी यंग मैन जैसा बयान दिया, लेकिन बाद में चुप्पी साध ली। हालांकि उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी ने लोगों को आश्वासन दिया है कि ज़मीन सर्वे की कोई आखिरी तारीख नहीं है, लेकिन जमीनी स्तर पर सरकार से किसान नाखुश हैं। लोग सरकार की तैयारी और अफसरों की मनमानी पर सवाल उठा रहे हैं। ऐसा ही कुछ Aandhra प्रदेश और Telangana में भी देखने को मिला था, जहां जल्दबाजी में किए गए जमीन सर्वे के कारण लोगों में काफ़ी नाराजगी देखने को मिली थी। जानकारों का मानना है कि चंद्रशेखर राव और जगन मोहन रेड्डी की सरकारों को चुनाव में इसी वजह से हार का सामना करना पड़ा था। बिहार में भी nitishkuma भूमि सर्वेक्षण करा रहे हैं, लेकिन ये काम सरकार के लिए सिरदर्दी बनता जा रहा है। आम लोगों से लेकर कर्मचारी और अधिकारी तक सभी को इस सर्वेक्षण में दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। सर्वेक्षण का काम बहुत धीरे चल रहा है और आए दिन किसी न किसी वजह से रुक जा रहा है। पहले तो कर्मचारियों की कमी थी और अब कर्मचारी होने के बाद भी उन्हें पुराने दस्तावेज पढ़ने में दिक्कतें आ रही है। बिहार में भूमि सर्वेक्षण का काम 2013 से चल रहा है। इसका उद्देश्य भूमि संबंधी विवादों को खत्म करना है, लेकिन इस काम में कई बाधाएं आ रही है। सबसे बड़ी बाधा है कैथी लिपि। पुराने जमीन के कागजात कैथी लिपि में लिखे गए थे और नए कर्मचारियों को ये लिपि पढ़नी नहीं आती है। 20 अगस्त से नए प्रखंडों और पंचायतों में सर्वेक्षण की जानकारी दी जा रही है। किसानों और जमीन मालिकों को अपने जमीन के कागजात ऑनलाइन या ऑफलाइन जमा करने को कहा जा रहा था।
40 से 50 साल पहले बिहार के गांवों में जमीन की अदला बदली आम बात थी। लोग आपस में जमीन की अदला बदली कर लेते थे, लेकिन जमीन की रजिस्ट्री पहले की तरह ही रहती थी। कई पीढ़ियां सिर्फ बातचीत या पंचों द्वारा बनाए गए कागजातों के आधार पर ही उस जमीन पर अपना हक मानती रही। भूमि सर्वेक्षण के समय यही बात लोगों के लिए परेशानी का सबब बन रही है। आपको याद दिला दे कि जन सुराज के सूत्रधार ने भी इस सर्वे को लेकर सीएम पर यह तंज कसा था कि ये भूमि सर्वे मुख्यमंत्री की सबसे बड़ी गलती साबित होगी। तो वहीं अब बता दें आपको कि जिस तरह से विवादों को लेकर बातें निकलकर सामने आ रही है, ऐसे में कहीं ये Aandhra प्रदेश और Telangana जैसे हालात ना बना दे।